सो हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर से स्वागत है हमारे इस यूट्यूब चैनल में। सो फ्रेंड्स, हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं सैमसंग के उन स्मार्टफोन के बारे में जिसको यहाँ पे Android 11 N one U I three point one N one U I three point zero का अपडेट जो मिला है, और साथ ही बात करेंगे एफ ओ टी अपडेट के बारे में। तो वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाला, वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर नए हो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। ऐसे ही कोई सा भी आपको मोबाइल से अपडेट रिलेटेड वीडियो देखना है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलिए बात कर लेते हैं सबसे पहले यहाँ पे Android eleven N one U I three के अपडेट के बारे में। तो यहाँ पे पहला जो यहाँ पे सैमसंग का फ्लैगशिप स्मार्टफोन है जिसको मिला है one U I three point one का अपडेट यहाँ पे Samsung Galaxy S twenty F E के लिए। यहाँ पे आउट ऑफ इंडिया यहाँ पे लॉन्च हुआ है Samsung Galaxy S twenty F E के लिए, और यहाँ पे बहुत ही जल्द इंडिया में भी आपको इसके रिकॉर्डिंग यहाँ पे Android eleven N one U three point one का अपडेट देखने को मिल जाएगा Samsung Galaxy S twenty F E के अंदर। तो जैसे रिकॉर्डिंग इसके रिकॉर्डिंग कोई भी न्यूज़ मिलती है तो आपको मेरे चैनल पे देखने को मिल जाएगा। बात करते हैं अगले अपडेट के बारे में जो कि मिला है Samsung Galaxy S ten plus के लिए। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पे Samsung Galaxy S ten plus को भी यहाँ पे Android eleven and one U I three का अपडेट जो मिल चुका है आउट ऑफ इंडिया। यहाँ पे one U I three point zero का अपडेट मिला है सऊदी अरबिया में यहाँ पे Samsung Galaxy S ten plus के लिए। तो दोस्तों यहाँ पे बहुत ही जल्द इसके रिकॉर्डिंग भी यहाँ पे Android eleven N one U three का अपडेट जो भी यहाँ पे देखने को मिलता है इंडिया में, तो आपको मेरे चैनल पे आपको इन्फॉर्मेशन मिल जाएगा। सो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बात करते हैं अगले एफ ओ टी अपडेट के बारे में जो कि मिला है Samsung Galaxy J seven Max के अंदर। यहाँ पे Samsung Galaxy J seven Max को एक नया अपडेट मिला है। अपडेट फाइल की बात करते हैं तो अपडेट की फाइल थी लगभग फिफ्टी टू एम बी के आसपास की, और इसमें आपको बहुत ही पुराना आपको सिक्योरिटी पैच देखने को मिला है जो है अक्टूबर का, अक्टूबर 2020 का। इसमें आपको सिर्फ फिफ्टी टू एम बी का अपडेट की फाइल है, और अपडेट कर लेना जो भी यहाँ पे Samsung Galaxy J seven Max user हैं। बात करते हैं अगले अपडेट के बारे में जो कि मिला है Samsung Galaxy S twenty one plus के लिए। दोस्तों यहाँ पे Samsung Galaxy S twenty one plus के लिए यहाँ पे एक नया अपडेट मिला है। अपडेट फाइल की बात करते हैं तो अपडेट की फाइल थी लगभग यहाँ पे two hundred eighty five M B के आसपास की, यानी दो सौ पचासी एम बी की अपडेट की फाइल थी, और इसमें आपको फरवरी का सिक्योरिटी पैच देखने को मिला है जो कि लेटेस्ट है। तो अपडेट कर लेना जो भी यहाँ पे Samsung Galaxy S twenty one plus user हैं। तो बात करते हैं अगले अपडेट के बारे में जो कि मिला है Samsung Galaxy Note ten plus के लिए। यहाँ दोस्तों यहाँ पे Samsung Galaxy Note ten plus को एक नया अपडेट मिला है। अपडेट फाइल की बात करते हैं तो अपडेट की फाइल थी लगभग 144 एमबी के आसपास की, यानी एक सौ चौवालीस एमबी की अपडेट की फाइल थी, और इसमें आपको पुराना सिक्योरिटी पैच अपडेट देखने को मिला है जो है जनवरी का। तो अपडेट कर लेना जो भी यहाँ पे यूज़ करते हैं Samsung Galaxy S Note ten plus, तो अपडेट कर लेना। तो बात करते हैं अगले अपडेट के बारे में जो कि मिला है Samsung Galaxy S ten Lite के लिए। अपडेट फाइल की बात करते हैं तो अपडेट की फाइल थी लगभग यहाँ पे टू हंड्रेड सिक्सटीन एम बी के आसपास की, यानी दो सौ सोलह एम बी की अपडेट की फाइल थी। और यहाँ पे Samsung Galaxy S ten Lite में आपको फरवरी का सिक्योरिटी पैच देखने को मिला है जो कि लेटेस्ट है। तो अपडेट कर लेना जो भी यहाँ पे। सो हाल फिलहाल वीडियो में थी जानकारी, वीडियो पसंद है वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर नए हो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बस तब तक के लिए वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।